हेलो एवरीबॉडी, आई होप आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे और साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी class 11th biology unit number 3, that is cell structure and function. और इस यूनिट का हम लास्ट चैप्टर मतलब थर्ड चैप्टर कवर कर रहे हैं, जो कि है cell cycle and cell division. आपके ncert में चैप्टर नंबर 10 है और आज के सेशन में हम करेंगे significance of meiosis. तो meiosis के क्या सिग्निफिकेंस होते हैं वो हम देखने वाले हैं। चलिए, तो विदाउट एनी फर्दर डिले जल्दी सारे बच्चे अपने अटेंडेंस लगा दीजिए। अटेंडेंस कैसे लगाना है ये तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है। वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों, भाई बहनों और पड़ोसियों को, जिससे वो भी आपके साथ जुड़ सके और अच्छे से पढ़ाई कर सके, राइट। तो विदाउट एनी फर्दर डिले आज हम स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो देखिए, मैं कुछ पहले बात करने से पहले, meiosis की सिग्निफिकेंस जानने से पहले मैं आपको माइटोसिस और meiosis का क्या डिस्ट्रीब्यूशन होता है क्रोमोसोम का, एंड, uh, मैं बात करूँ तो, uh, डीएनए के अमाउंट का, वो हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे, राइट। चलिए बेटा, तो पहले मैं माइटोसिस की बात करती हूँ। किसकी बात करती हूँ? माइटोसिस की। तो माइटोसिस में हम क्या देखते हैं, माइटोसिस हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, meiosis भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो हमने माइटोसिस में क्या देखा कि यहाँ पर एक सेल था, ये क्या था, एक सेल था, राइट, ये सेल था, ओके। ये सेल जो है अपने जीवन फेज में, किसमें है, जीवन फेज में, ये सेल अपने जीवन फेज में, राइट। तो जीवन फेज में, जिसे हम गैप फेज बोलते हैं, इस फेज में हम बात करें तो सेल के अंदर जो डीएनए का अमाउंट था, किसका अमाउंट था, डीएनए का अमाउंट था, वो कितना था, डीएनए का अमाउंट जो था वो कितना था, 46 पिकोग्राम। कितना था, 46 पिकोग्राम, राइट। वहीं पे मैं बात करूं किसकी, डीएनए के नंबर की, किसकी, डीएनए के नंबर की, तो डीएनए का नंबर जो था बेटा वो कितना था, डीएनए नंबर जो था वो कितना था? 46। कितना था? 46। याद रखना ये पॉइंट, राइट। अब क्या हुआ, इसके बाद आया जी वन या जी टू या एस फेज, राइट। तो यहाँ पर आया next phase that is G two phase और एस फेज, राइट। तो एस फेज होगा और जी टू फेज होगा। तो मैं यहाँ पर कॉमन लिख देती हूँ, एस फेज में और जी टू फेज में डीएनए और सेल के अंदर क्रोमोसोम का नंबर कितना रहेगा। तो देखिए यहाँ पर बेटा जी टू फेज और एस फेज में डीएनए का अमाउंट डबल होता है, ना कि क्रोमोसोम का नंबर, राइट। तो यहाँ डीएनए का अमाउंट जो है वो कितना होगा, जल्दी बताइए, डीएनए का अमाउंट कितना होगा, कौन सा कलर लिया था हमने, डीएनए अमाउंट जो है वो कितना होगा आपका, बताइए, 46 पिकोग्राम। कितना होगा, 46 पिकोग्राम। वहीं पर मैं बात करूं किसके, डीएनए के अमाउंट की, तो डीएनए का अमाउंट जो है बेटा, डीएनए का अमाउंट तो हो गया, क्रोमोसोम का नंबर, सॉरी यहां पर मैंने क्या लिख दिया, ये क्या हो गया, आपने बोला भी नहीं, डीएनए का नहीं क्रोमोसोम नंबर, क्रोमोसोम नंबर कितना होगा, ठीक है, क्रोमोसोम नंबर जो है वो कितना होगा यहाँ पर 46, और यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर कितना होगा जल्दी बताइए, डीएनए का अमाउंट इतना ही रहेगा या डबल होगा, डीएनए का अमाउंट जो है वो कितना हो जाएगा यहाँ पर मैम, डबल हो जाएगा, क्योंकि एस फेज में डीएनए का क्या होता है, डुप्लीकेशन होता है। डीएनए का डुप्लीकेशन किस फेज में होता है, एस फेज में, मतलब यहाँ पर डीएनए का अमाउंट डबल हो जाएगा। 46 का डबल कितना होता है, 92, राइट। और मैं बात करूं क्रोमोसोम की, तो यहां पर बेटा जो क्रोमोसोम का नंबर है वो कितना रहने वाला है, सेम। क्रोमोसोम नंबर जो है वो कितना होगा अभी भी, जल्दी बताइए, 46। कितना होगा, 46, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। तो ये तो हो गया हमारा क्या, इंटरफेज। आफ्टर माइटोसिस, मतलब हम यहाँ पर कैरियोकाइनेसिस की बात करें तो आफ्टर माइटोसिस यहाँ पर क्या होगा, <clears throat> यहाँ हमने माइटोसिस करा दी, क्या करा दी, माइटोसिस। और माइटोसिस कराने पर हमें इस एक सेल से कितने सेल मिलेंगे, दो सेल मिलेंगे। कितने मिलेंगे, दो। यहाँ एक ये हो गया और दूसरा, ठीक है, ये हो गया, राइट। तो इस सेल में बेटा ओके, ये किस फेज में है अपने? जी वन फेज में। ये जो आपका सेल है ये एग्जैक्ट ऐसा ही है, राइट, एग्जैक्ट ऐसा ही है, मतलब इसी की कॉपी होगा ये भी, मतलब यहाँ पर जो क्रोमोसोम है इस तरीके से अरेंज होंगे, राइट, ऐसे ही होंगे। क्या होंगे जल्दी बताइए, इस तरीके से ही होंगे ना। कौन सा कलर था, ये वाला ना, इस तरीके से क्या होंगे, क्रोमोसोम्स अरेंज होंगे, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं? अब क्या आएगा, जी टू फेज। क्या आ जाएगा, जी टू फेज। बेटा यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, 46 के 46 क्रोमोसोम आ रहे हैं, राइट। यहाँ पर क्या होते हैं, क्रोमोसोम जो होते हैं होमोलोगस होते हैं। जैसे कि ये क्रोमोसोम नंबर 1 है तो ये क्रोमोसोम नंबर 2 है और इसका होमोलोगस क्रोमोसोम होगा। इसका क्या होगा, ये वाला जो क्रोमोसोम है ये क्या है, क्रोमोसोम नंबर 1 है। चलो ये क्रोमोसोम नंबर 1 है, ये क्रोमोसोम नंबर 2 है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, होमोलोगस। ऐसे क्रोमोसोम होते हैं यहाँ पर, ओके। बेटा आप ये मत सोचना मैम यहाँ आपने 4 बनाए, वहां पर आपने सिर्फ 2 ही बनाए। मैं आपको सिर्फ तरीका सिखा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम की बात होती है, इसलिए मैं थोड़ा सा आपको बनवा के बता रही हूँ, राइट। तो बेटा अभी इसी स्टेज में ना क्रोमोसोम, यहाँ मैंने 2 बनाए पर है तो 46, यहाँ पर भी 46 क्रोमोसोम है। तो यहाँ पर ये दो जो क्रोमोसोम येलो येलो दिख रहा है ये होमोलोगस है, ग्रीन ग्रीन आपस में क्या है, होमोलोगस, और ऐसे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, ओके। अब मैं बात करती हूँ किसकी बेटा, यहाँ पर मैंने बात की है कि डीएनए का अमाउंट जो है, किसका अमाउंट, डीएनए का अमाउंट जो है वो कितना है, डीएनए का अमाउंट जो है बेटा वो कितना है, 46 पिकोग्राम, राइट। और क्रोमोसोम का जो नंबर है, नंबर जो है वो कितना है बेटा, 46। मैम समझ में आ गया ये चीज तो, राइट। अब क्या है बेटा, यहां पर क्या हो रहा है देखिए, यहां पर अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो कौन सी होगी आपकी, एस फेज, या ये आपकी कौन सी आ जाएगी जल्दी बताइए, ये आ गई आपकी एस फेज या जी टू फेज, राइट, एस फेज या जी टू फेज। तो ये होमोलोगस क्रोमोसोम हो गए, राइट, ये क्या हो गए, होमोलोगस क्रोमोसोम, ओके। अब यहां पर क्या हुआ देखिए बेटा, यहां पर मैं किसकी बात करूं, डीएनए की अमाउंट की, तो डीएनए का अमाउंट क्या है, अब मैं पूरा नहीं लिखती हूं, ऐसे लिख देती हूं, डीएनए चलो लिख ही दूं, क्या ही बचूंगी यहाँ पर। अमाउंट जो है वो कितना होगा? क्या ऐसा स्टेज रहेगा? नहीं। आपने मैम बोला था कि यहाँ पर क्या होता है, रेप्लिकेशन होता है डीएनए का, मतलब यहाँ पर ये स्टेज देखने को मिलेगी। कौन सी स्टेज? ये स्टेज, राइट। और मैम यहाँ पर भी ऐसी स्टेज देखने को मिलेगी। कितने लोग पकड़े, जल्दी बताइए, कितने लोगों ने पकड़ा ये चीज बताइए। यहाँ पर भी मैम ऐसा नहीं होगा, कैसा होगा जल्दी बताइए। यहाँ पर भी इस तरीके से होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है इस फेज में, डीएनए का रेप्लिकेशन। तो यहाँ पर क्रोमोसोम के नंबर तो मैम सेम है, बट डीएनए का अमाउंट क्या हो गया, डबल, राइट। मतलब डीएनए का अमाउंट यहाँ पर अभी कितना है मैम, 92 पिकोग्राम। पिकोग्राम मतलब टेन रेज द पावर माइनस, जल्दी बताइए, ten raise the power minus twelve, right. चलिए उसके बाद मैं बात करूं किसकी, क्रोमोसोम के नंबर की। तो क्रोमोसोम का जो नंबर है वो कितना हो जाएगा यहाँ पर, क्रोमोसोम नंबर जो है सी एन, वो कितना हो जाएगा यहाँ पर बताइए। क्रोमोसोम का नंबर अभी भी 46 है, कितना है, 46। अब यहाँ देखिए क्या होगी, meiosis वन। क्या होगी, meiosis वन। ये तो meiosis टू हुई, क्या हुई, meiosis टू हुई, राइट। अब क्या होगी, meiosis वन। Meiosis वन में क्या देखने को मिलता है बेटा, meiosis वन में क्या चीज देखने को मिलेगी बताइए, meiosis वन में क्या चीज देखने को मिलेगी। अब देखिए meiosis वन में क्या हुआ, जब meiosis वन हुआ तो एक सेल से कितने सेल बने, दो सेल बने। कितने सेल बने, दो सेल, राइट। तो यहाँ पर जब meiosis वन हुई तो एक सेल से कितने सेल बने यहाँ पर, दो सेल, राइट। तो दो सेल बनाते हैं हम, यहाँ meiosis हो गई, राइट। और कितने सेल बन गए, दो सेल। एक सेल ये बन गया, राइट, दूसरा सेल ये बन गया, ओके, दो सेल बन गए या नहीं। तो यहाँ पर क्या हुआ बेटा, meiosis वन हो गई। क्या हो गई, meiosis वन। और meiosis वन में क्या बने, दो सेल, ठीक है। अब दो सेल में हम क्या बात करेंगे, क्या हुआ होगा, यहाँ पर जो क्रोमोसोम थे वो सेपरेट हुए, है ना। मतलब यहाँ पर इसमें एक क्रोमोसोम ऐसे पहुंच गया, राइट, और यहाँ पर एक क्रोमोसोम ऐसे पहुंच गया क्योंकि ये होमोलोगस थे, क्लियर है। वहीं पर मैं बात करूं दूसरा एक कौन सा था, ये वाला, तो यहाँ पर एक क्रोमोसोम ये पहुंच गया और यहाँ पर एक क्रोमोसोम ये पहुंच गया। तो यहाँ पर हुआ क्या बेटा, meiosis वन में क्या हुआ है, सेग्रीगेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम। क्या हुआ है, segregation of homologous chromosome. Homologous chromosome क्या हो गए, सेग्रीगेट, राइट।
अब मैं बात करती हूँ यहाँ पर किसकी, डीएनए की अमाउंट की। तो डीएनए का अमाउंट क्या हो जाएगा बेटा, डीएनए के अमाउंट की बात करूं तो क्या हो जाएगा, अमाउंट कम होगा ना क्योंकि क्रोमोसोम का नंबर कम हो गया। तो डीएनए का अमाउंट जो है बेटा वो कितना हो जाएगा, 46। यहाँ पर 92 था तो यहाँ 46 हो गया। क्रोमोसोम का नंबर जो है वो कितना हो जाएगा बताइए, यहाँ पर मैम आधे क्रोमोसोम यहाँ चले गए, आधे इतने चले गए, कितने थे टोटल 46, तो यहाँ पर कितने आएंगे मैम 23, कितने आएंगे 23। सेम यहाँ पर होगा, डीएनए का अमाउंट क्या हो जाएगा, डीएनए का अमाउंट जो है वो क्या होगा बताइए। डीएनए के अमाउंट की मैं बात करूं तो यहाँ 46 पिकोग्राम होगा, बट मैं क्रोमोसोम के नंबर की बात करूं तो क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाएगा 23। इतना क्लियर हुआ या नहीं जल्दी बताइए। तो ये तो हुई मेरी meiosis वन, ये क्या हुई मेरी meiosis वन, तो ये क्या हुई है meiosis वन, जिसमें हुआ क्या है segregation of homologous chromosome. Meiosis one में क्या हुआ है, segregation of homologous chromosome, right बेटा, इतना समझ में आया, पक्का समझ में आया। तो यहां पर क्या हुआ है, सेग्रीगेशन हुआ है किसका, होमोलोगस क्रोमोसोम का। यहाँ का एक क्रोमोसोम कहाँ गया, ओके। अब क्या होगा, meiosis टू होगी। किसमें meiosis टू होगी, इन दोनों सेल के अंदर। तो यहां पर meiosis टू कराते हैं और इससे क्या बनेगा एक सेल और इससे क्या बनेगा एक सेल, राइट। तो यहां पर क्या हो रहा है, थोड़ा सा शिफ्टिंग शिफ्टिंग करनी पड़ेगी हमें, राइट। तो यहां पर क्या हो रहा है बेटा देखिए, हाँ I think इतना काफी है, राइट, पक्का दिख रहा है सभी को। तो यहां देखिए क्या हो रहा है बेटा, यहां पर क्या हो रहा है, meiosis टू हो रही है, तो इससे दो सेल बनेंगे, एक बन गया ये, राइट, ये बन गया एक, दूसरा ये बन गया, तीसरा ये बन गया और चौथा ये बन गया, राइट। बन गए चार सेल्स, बने या नहीं बने जल्दी बताइए। तो यहां पर क्या हुआ बेटा, ये हुई है हमारी meiosis टू। क्या हुई है, meiosis टू।
ये हुई हमारी Meiosis टू। तो Meiosis टू हुई बेटा, इसमें क्या हुआ बताइए? क्रोमोसोम ऐसे थे ना, अब कैसे होंगे? इस तरीके से, ये ठीक है। और यहाँ पर दूसरे कौन सा कलर का था हमारा? ग्रीन कलर के। तो यहाँ पर ये आ गए ग्रीन क्रोमोसोम्स, ये आ गए ग्रीन क्रोमोसोम्स, राइट। इस तरीके से यहाँ क्रोमोसोम्स आ गए, ओके। तो देखिए बेटा यहाँ पर इनका क्या हुआ है, क्रोमैटिड्स जो है वो क्या हो गई, सेपरेट हो गई। कौन सी क्रोमैटिड्स? सिस्टर क्रोमैटिड्स। कौन सी सेपरेट हुई है बेटा? सिस्टर क्रोमैटिड्स। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? बहुत छोटा तो नहीं हो गया? जल्दी बताइए, बहुत छोटा तो नहीं हो गया? नहीं तो हम एक काम करेंगे, फिर क्या करोगे मैम, यहां पर हम थोड़ा सा इसको बड़ा बना लेते हैं, राइट, ये इस तरीके से, ओके। यहाँ पे क्या हो गई, सिस्टर क्रोमैटिड्स जो है वो सेपरेट हो गई, राइट। ये यहाँ पर ये हो गई सिस्टर क्रोमैटिड सेपरेट, ओके। ये देखिए ये क्या है हमारे सेंट्रोमियर। तो आप बताइए बेटा क्या होता है यहाँ पर, क्या हुआ जब Meiosis टू कंप्लीट हुई, क्या हुई, Meiosis टू कंप्लीट हुई तो क्या बने, चार सेल बने। दो सेल से कितने बने, चार सेल। तो Meiosis टू में क्या होता है बेटा, सेग्रीगेशन होता है। किसका सेग्रीगेशन होता है, यहां पर होता है segregation, segregation of sister chromatids. किसका सेग्रीगेशन होता है, segregation of sister chromatids, right. अब हम बात करते हैं amount of DNA and chromosome का। तो यहाँ पर अमाउंट ऑफ डीएनए इसका क्या हो जाएगा, हाफ, क्योंकि एक सेल से ये दो सेल बन रहे हैं, इस सेल से ये दो सेल बन रहे हैं, तो यहाँ पर डीएनए का अमाउंट क्या हो जाएगा, हाफ। मतलब डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा, यहाँ डीएनए का अमाउंट जो है बेटा वो कितना हो जाएगा, 23 पिकोग्राम। कितना हो जाएगा, 23 पिकोग्राम। क्रोमोसोम का नंबर कितना होगा, वो तो सेम रहेगा, क्योंकि यहाँ पर ये क्रोमोसोम डायाड कंडीशन में थे, एक क्रोमोसोम के पास दो क्रोमैटिड्स थी, ये क्रोमैटिड आपस में क्या थी, सिस्टर क्रोमैटिड। इसीलिए तो बोला है कि इसका सेग्रीगेशन हुआ सिस्टर क्रोमैटिड का, एक ये क्रोमैटिड यहाँ गई, एक यहाँ पर आ गई, एक क्रोमैटिड यहाँ रह गई, एक यहाँ रह गई, तो क्रोमोसोम का नंबर तो अभी भी कितना हो जाएगा, 23, राइट। यहाँ पर भी मैं डीएनए की बात करूं तो डीएनए का अमाउंट जो है बेटा वो कितना होगा, डीएनए अमाउंट जो है अभी भी 23 पिकोग्राम है और क्रोमोसोम का नंबर भी क्या है, 23। हुआ क्या, डीएनए का अमाउंट कम हुआ। किसका अमाउंट कम हुआ है, डीएनए का। यहाँ पर डीएनए का अमाउंट कितना हो जाएगा, डीएनए का अमाउंट कितना है? 23 पिकोग्राम एंड क्रोमोसोम का नंबर जो है वो कितना हो जाएगा? 23। यहाँ पर भी डीएनए का अमाउंट कितना है? 23 पिकोग्राम और क्रोमोसोम का नंबर कितना हो जाएगा बेटा? 23, राइट। तो ये क्या बन गए हमारे चार सेल्स। तो पूरा हमने यहाँ पर माइटोसिस meiosis लिख लिया है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस प्रकार से क्या बनते हैं आपके गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है। क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। तो बेटा ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हम बात करते हैं गैमीट्स की। किसकी बात करते हैं? गैमीट्स की। तो जो गैमीट्स होते हैं उसका फॉर्मेशन कैसे होता है? जैसे कि मैंने यहाँ पर बोला बेटा meiosis से गैमीट बन रहे हैं, चार गैमीट बन रहे हैं, तो कैसे बनते हैं गैमीट देखते हैं। चलिए मैं बात कर रही हूँ गैमीट की, तो हम बात करते हैं पोलन ग्रेन्स। किसकी बात करते हैं? Pollen grains. आप टेंथ क्लास में पढ़ के आए पोलन ग्रेन्स, राइट? पढ़ा है नहीं पढ़ा कुछ थोड़ा बहुत? ओके। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी? पोलन ग्रेन और एग की। किसकी बात कर रहे हैं? पोलन ग्रेन और एग की। तो मैं बात कर रही हूँ पोलन ग्रेन्स और एग की, है ना? किसकी? एग की। तो होता क्या है बेटा, जैसे कि मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाती हूँ, मैंने बताया वहां पर कि बेटा एक जो होता है पोलन मदर सेल, या हम बोलते हैं इसको माइक्रोस्पोर मदर सेल, तो पोलन मदर सेल या माइक्रोस्पोर मदर सेल में क्या होता है, पोलन मदर सेल या माइक्रोस्पोर मदर सेल जो है इसमें क्या होती है, meiosis होता है। क्या होता है? Meiosis. तो यहाँ पे हुआ meiosis, और इस meiosis से क्या बनते हैं, चार पोलन ग्रेन बनते हैं। इससे क्या बनते हैं बेटा, चार पोलन ग्रेन्स बनते हैं। तो ये वन टू थ्री फोर, ये चार क्या बन गया, पोलन ग्रेन, राइट। तो यहाँ पर एक meiosis से क्या बने, फोर पोलन ग्रेन। ओके, तो देखिए वन meiosis से आपको कितने पोलन ग्रेन मिल रहे हैं, एक meiosis से, इसके क्वेश्चन आते हैं इसलिए बता रही हूँ। एक meiosis से कितने पोलन ग्रेन मिल रहे हैं, फोर पोलन ग्रेन, राइट। तो एक पोलन ग्रेन करने के, एक पोलन ग्रेन के लिए आपको कितनी meiosis करनी पड़ेगी बताइए, बताइए, एक पोलन ग्रेन के लिए आपको कितनी meiosis करनी पड़ेगी, वन बाय फोर। क्या वन बाय फोर? ऐसा नहीं तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो। देखिए ऐसे लिख लो, दोनों तरीके से लिख सकते हो आप कि भाई चार पोलन ग्रेन्स जो है वो किससे मिल रहा है, एक meiosis से। चार पोलन ग्रेन्स जो है वो किससे मिल रहे हैं, एक meiosis से, वन meiosis, राइट। ठीक है मैम, समझ में आ गया। अगर मुझे एक पोलन ग्रेन चाहिए, क्या चाहिए, वन पोलन ग्रेन चाहिए, तो मुझे कितनी meiosis करनी पड़ेगी? ये तो पढ़ा है ना आपने फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, राइट। केमिस्ट्री में हम पढ़ते हैं मोल कंसेप्ट में। अगर आपको एक पोलन ग्रेन चाहिए तो इसको डिवाइडेड बाय ये कर दो, तो वन बाय फोर्थ meiosis होनी पड़ेगी। बट ऐसा तो है नहीं कि meiosis वन बाय फोर्थ हो जाए, राइट। ऐसा पॉसिबल है क्या, जल्दी बताइए, पॉसिबल है क्या कि वन फोर्थ meiosis? नहीं, राइट। फिर हम बात करें कि अगर मुझे एक्स पोलन ग्रेन चाहिए, क्या चाहिए, एक्स पोलन ग्रेन, तो मुझे क्या करना पड़ेगी, जल्दी बताइए, एक्स बाय फोर meiosis करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, X by four meiosis, right. जैसे कि किसी ने मुझसे बोल दिया, जैसे कि किसी ने मुझसे बोल दिया कि आपको क्या करना है, कितने पोलन ग्रेन बनाने हैं, मुझसे बोल दिया कि आपको हंड्रेड पोलन ग्रेन बनाने हैं। क्या बनाने हैं, हंड्रेड पोलन ग्रेन्स बनाने हैं। मैंने बोला ठीक है, तो मुझे क्या बनाने हैं, हंड्रेड पोलन ग्रेन। तो हंड्रेड पोलन ग्रेन बनाने के लिए मैं ये क्वेश्चन दे रही हूँ बेटा, है ना। जैसे कि हंड्रेड पोलन ग्रेन्स बनाने हैं मुझे, तो कितनी meiosis करनी पड़ेगी, तो आपको क्या करना है, क्या फॉर्मूला है, एक्स पोलन ग्रेन के लिए एक्स बाय फोर, हंड्रेड के लिए आपको क्या करना है, hundred by four, hundred by four, four से डिवाइड करो तो कितनी meiosis लगेगी यहाँ पर, जल्दी बताइए कितनी meiosis लगेगी, ट्वेंटी फाइव meiosis. तो ये तो सिंपल सिंपल कैलकुलेशन था, हो गया, राइट। अब किसी ने आपसे बोल दिया कि आपको चाहिए एक सौ चार पोलन ग्रेन, कितना, एक सौ चार, नहीं मैं एक सौ चार भी नहीं बोल रही, मैंने बोला मुझे एक सौ पाँच पोलन ग्रेन चाहिए, एक सौ पाँच भी नहीं बोल रही मैं, मैंने बोल दिया कि मुझे कितना पोलन ग्रेन चाहिए, मुझे चाहिए पच्चीस पोलन ग्रेन। कितने चाहिए, पच्चीस पोलन ग्रेन। बहुत बड़ा बड़ा नहीं करते यहाँ पर, मुझे चाहिए ट्वेंटी फाइव पोलन ग्रेन। तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाय फोर किससे होगा, जल्दी बताइए कैसे हो रहा है ये, सिक्स टाइम है ना, सिक्स पॉइंट क्या होगा, two five, six point two five meiosis. क्या है six point two five, four six जा ट्वेंटी फोर, वन है ना, तो टू जा एट और ट्वेंटी, क्लियर है। तो six point two five meiosis आ रही है, बट क्या ऐसा meiosis पॉसिबल है? नहीं। तो हम six point two five meiosis ना करके हम कितनी करेंगे, ये नहीं होगा, meiosis कितनी होगी, सेवन।
क्यों? हमें पोलन ग्रेन कितने चाहिए? 25। तो उसके लिए 6.25 meiosis आ रही है, तो हम 6.25 नहीं करा सकते, हमें चाहिए 25, इसलिए हम 6 भी नहीं करा सकते क्योंकि 6 में हमें सिर्फ 24 मिलेंगी। तो हमें ज़्यादा, हम क्या करेंगे, ज़्यादा मिल जाए हमें, बट चाहिए जितने उतनी meiosis तो करानी पड़ेगी। हम 6.25 भी नहीं करा सकते, 6 भी नहीं करा सकते, हम कराएंगे 7 meiosis. कितनी कराएंगे? 7 meiosis, राइट। वहीं पर एग की बात करूं मैं, किसकी बात करूं? एग की। तो मैं यहाँ पर किससे, मेगास्पोर मदर सेल से क्या बनाती हूँ, यहाँ पर मैंने मेगास्पोर मदर सेल्स, ठीक है, इसमें मैंने क्या कराया, meiosis कराई। क्या कराई? Meiosis, राइट। Meiosis कराई तो मुझे क्या मिला बेटा, 4 मेगास्पोर मिले। क्या मिले? 4 मेगास्पोर मिले। तो मुझे मिले 4 मेगास्पोर, राइट। ये 4 मेगास्पोर जो है, यही इसमें से 3 मेगास्पोर जो है ये क्या हो जाते हैं, डीजनरेट। ये 3 मेगास्पोर जो है ये क्या हो जाते हैं, डीजनरेट, राइट। तो ये क्या है, डीजनरेट हो गए, है ना, नॉन फंक्शनल। नॉन फंक्शनल क्यों है? क्योंकि ये क्या हो गए हैं, डीजेनरेट। यहां पर बेटा सिर्फ आपको एक ही फंक्शनल मेगास्पोर मिलेगा जो कि आगे किसको बनाएगा, ये आगे किसको बनाने वाला है, एग को। किसको बनाने वाला है? एग को। तो यहां पर इसी फंक्शनल मेगास्पोर से ये क्या बन गया आपका, एग। क्या बन गया? एग। तो यहां पर आपको एक meiosis करने पे एक ही एग मिल रहा है, right. One egg, one egg के लिए आपको कितनी meiosis करनी पड़ रही? फॉर वन एग कितनी meiosis करनी पड़ रही है? वन meiosis, राइट। यहां पर कितनी करनी पड़ रही थी बताइए? हम एक्स वाई फोर तो ले रहे हैं बट हम उसको सिर्फ निकालने के लिए ले रहे हैं, हम यहाँ पर फ्रैक्शन में meiosis नहीं करा सकते, राइट। तो अगर आपसे पूछेंगे एग सीड के लिए, किसके लिए? एग सीड के लिए कितनी meiosis करानी पड़ेगी, तो भाई आप क्या बोलोगे? एग सीड जो है, सीड किससे बन रहा है? Fusion of male and female gamete. तो यहाँ पर क्या कराना पड़ेगा आपको एग सीड के लिए? एक्स वाई फोर तो क्या चाहिए बताइए? एक्स वाई फोर किसकी meiosis करानी पड़ेगी बताइए? पोलन ग्रेन की। और वहीं पर एक्स किसकी करानी पड़ेगी? इस एग की, राइट। ये किसके लिए है? पोलन ग्रेन के लिए।
और ये किसके लिए है? एग के लिए, राइट। तो ऐसे आप निकाल सकते हो। क्लियर है या नहीं बेटा, जल्दी बताइए। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? तो देखिए अब क्या बोल रहे हैं, meiosis is the mechanism by which conservation of specific chromosome number each, right. तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पर meiosis की वजह से हम ऑर्गेनिज्म में क्रोमोसोम का नंबर क्या रख रहे हैं, स्पेसिफिक रख रहे हैं, मतलब हम क्रोमोसोम का नंबर कंजर्व कर रहे हैं, राइट। क्या कर रहे हैं? कंजर्व। हर एक स्पीसीज में क्रोमोसोम का नंबर कंजर्व क्यों है? क्योंकि क्या हो रही है, meiosis हो रही है, राइट। हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, ह्यूमंस क्या कर रहे हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, राइट। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है तो गैमीट का फॉर्मेशन होना है। अगर सपोज देखो meiosis नहीं होती, meiosis नहीं होती तो हम गैमीट की बात कर लेते हैं। ये गैमीट है, राइट, ये गैमीट है, मतलब मैं बात करूं ये ओवम है, ये क्या है, ये ओवम है। ओवम में अगर 46 क्रोमोसोम होते, राइट, वहीं पर ये क्या है, स्पर्म है, इसमें भी कितने क्रोमोसोम होते, 46 क्रोमोसोम होते, राइट। तो 46 46 यहां पर इनका जो ऑफस्प्रिंग होता, जाइगोट जो होता, उसमें कितने क्रोमोसोम होते हैं, जल्दी बताइए, जाइगोट में कितने होते हैं, 92 क्रोमोसोम, राइट। 46 प्लस 46, मतलब यहां पर तो स्पीसीज में क्रोमोसोम का नंबर कांस्टेंट नहीं रहा, राइट। तो क्रोमोसोम का नंबर कांस्टेंट रखने के लिए हम क्या कराते हैं, meiosis, राइट। तो यहां पर इस ओवम में कितने क्रोमोसोम होंगे, 23, कितने हैं, 23, प्लस स्पर्म में कितने हैं, 23, राइट। जब यहां पर जाइगोट बनेगा उसमें कितने होंगे, 46, तो जाइगोट में कितने हैं, 46। क्लियर है कैसे 46 हो पा रहे हैं, पता है ना, क्योंकि अगर meiosis नहीं होती तो यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर कम नहीं होता, हाफ नहीं होता। ओवम में और स्पर्म में क्रोमोसोम का नंबर कितना रहता है, जल्दी बताइए, 46, और इनके जाइगोट में नंबर डबल हो जाता है। तो मतलब कोई नहीं, मतलब वो स्पीसीज तो नहीं बनती, कोई नई स्पीसीज बन जाती जो कि हमें नहीं चाहिए थी, राइट। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, इसकी वजह से क्रोमोसोम का नंबर स्पीसीज में क्या है, कांस्टेंट है, achieved across generation in sexual reproducing organism, even though the process pers peroxide paradoxically result in the reduction of chromosome number by half, right. तो meiosis में क्या होता है, क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्रोमोसोम का नंबर हाफ कर रहे हैं, तो मैं कुछ पॉइंट लिखना चाहूंगी किसके बारे में, significance of meiosis के, राइट। तो significance of meiosis में आप क्या बोलोगे, Signi significance of meiosis, right. तो significance of meiosis में बेटा आपको क्या-क्या पॉइंट याद रखने हैं। Meiosis क्यों कर रहे हैं हम? कंजर्व क्रोमोसोम नंबर, नंबर क्या बोल रहा है ये? Conserve of specific chromosome, conserve chromosome number in species, ठीक है। तो स्पीसीज में ये क्या कर रहे हैं? क्रोमोसोम का नंबर कंजर्व रख रहे हैं, राइट। इतना क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए। नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा? इसकी वजह से क्या आती है? वेरिएबिलिटी आती है। क्या आती है? वेरिएबिलिटी। क्या आती है? वेरिएबिलिटी। इसलिए हमें न्यू न्यू स्पीसीज मिलती है। क्यों? क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, राइट। तो क्या मिल रही है यहाँ पर हमें? कंजर्व हो रहा है किसका नंबर? क्रोमोसोम का नंबर। वेरिएबिलिटी मिल रही है हमें किसमें, जल्दी बताइए, किसमें मिल रही है हमें? वेरिएबल ऑर्गेनिज्म में वेरिएबिलिटी मिल रही है, राइट। गैमीट फॉर्मेशन कराता है ये, ठीक है, गैमीट फॉर्मेशन में इसकी जरूरत है हमें, राइट है, क्योंकि ये क्या करता है? रिड्यूस करता है, है ना, रिड्यूस करता है या हाफ कर देता है किसका? हाफ कर देता है क्रोमोसोम के नंबर को, right, half chromosome number, right बेटा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया? चलिए, तो इवोल्यूशन के लिए क्या जरूरी है? Meiosis जरूरी है। Okay, it also increases the genetic variability, अभी लिखवा दिया मैंने। तो ये क्यों जरूरी है? जेनेटिक वेरिएबिलिटी के लिए जरूरी है, ठीक है। Population of organism from one generation to next generation, okay. तो यहाँ पर एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पॉपुलेशन को पहुंचाने के लिए कौन जरूरी है? Meiosis जरूरी है, क्योंकि गैमीट बनेंगे तभी तो क्या होगी, पॉपुलेशन जो है वो कंटिन्यू होगी। Variations are very important for the process of evolution, इसलिए मैंने बोला था meiosis होगी तभी क्या होगा, इवोल्यूशन होगा, राइट। तो जल्दी से बेटा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है बताइए, क्या आपने स्क्रीनशॉट ले लिया? चलिए, तो यहीं पर हम ख़त्म करते हैं significance of meiosis. I hope आज की वीडियो आपको क्लियर होगी। आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो क्लियर है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आप हमें यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे होंगे ऐसा मैं सोच रही हूँ, और अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी, जल्दी फटाफट पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे डेली बेसिस पर आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, डेली बेसिस पर आप recorded videos as well as live session attend कर सके। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज पर। तो पेज को फॉलो करने के लिए सिंपली आपको गूगल या क्रोम पर जाना है एंड वहाँ टाइप करना है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे तो आपको इस टाइप का एक पेज ओपन होगा। इस पेज में kindergarten to class twelfth class तक की कंप्लीट कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल है, स्पेशली 11th एंड 12th क्लास के लिए। यहाँ पर आपको स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट अवेलेबल होने वाली है, जैसे कि science stream, commerce stream, humanity stream and यहाँ पर स्ट्रीम वाइज प्लेलिस्ट में आपको किसी भी क्लास की बात कर रही हूँ मैं, किसी भी क्लास में आपको प्लेलिस्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड की गई है, तो पूरा ncert की थ्योरी, एडवांस थ्योरी जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको ज़रूरी है, उसके अलावा ncert solution, MCQs, MIQs, one shot revision, quick revision and daily practice question, इतना सब कुछ हम आपके लिए लेकर आए हैं प्लेलिस्ट में, जिससे आपका हर एक चैप्टर में सब कुछ अच्छे से कवर हो जाए। आप ना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छोड़ो, ना ncert सोल्यूशन छोड़ो, ना ही एमसीक्यूज छोड़ो, राइट, जिससे आपकी स्टडी काफ़ी स्मार्ट बनने वाली है। ओके, इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is W W dot magnet brains dot com, और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलते हैं Magnet Brains की टॉप कोर्सेज की तरफ। उससे पहले जान लीजिए कि Magnet Brains के दो चैनल है, Hindi medium channel and English medium channel. Hindi medium channel पे सारे कोर्सेज आपको हिंदी में अवेलेबल रहेंगे, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पे सारे कोर्सेज आपको इंग्लिश में अवेलेबल होने वाले हैं। अब बात आती है इन दोनों चैनल की, तो हिंदी मीडियम चैनल पे क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास तक के कोर्सेज कराए जाते हैं, वहीं पर इंग्लिश मीडियम चैनल पर आपको किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ के कोर्सेज कराए जाते हैं। इन दोनों चैनल पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल है, तो यहाँ पर आपको CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है। किसकी? CBSE बोर्ड की। क्या सिर्फ CBSE बोर्ड की प्रिपरेशन कराई जाती है? क्या Magnet Brains का प्लेटफॉर्म स्टेट बोर्ड्स वाले बच्चों के लिए नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Magnet Brains CBSE बोर्ड के साथ स्टेट बोर्ड को भी इंक्लूड करता है, जैसे कि Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, इसके साथ ही Vedic maths, crash course and spoken English. ये सारे के सारे टॉप कोर्सेज Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में प्रोवाइड कराता है। जी हाँ, मैंने यही कहा और आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। तो जुड़े रहिए मुझसे और Magnet Brains से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।